बेबी अपने भाई के साथ रेलवे स्टेशन पर चॉकलेट्स बेच रही थी, पर वहां पर उसका व्यापार कुछ ठीक से नहीं चला। वो फिर से सड़क पर आई और उन्हें बेचने लगी। थोड़ी दूरी पर एक पिज़्ज़ा के ठेले पर बहुत सारे लोग पिज़्ज़ा खा रहे थे। बेबी ने ये देखकर, भला यहाँ इतने सारे लोग बैठकर क्या खा रहे हैं, क्या होगा? ये सोचकर बेबी भी उसे खरीदकर खाने लगी। उसे वो बहुत स्वादिष्ट लगा। अरे वाह, ये तो बहुत स्वादिष्ट है, ना जाने इसे कैसे बनाते हैं। ऐसा सोचते हुए अपने भाई को भी खिलाकर वो वहां से घर चली जाती है। अगली सुबह भाई बहुत रोने लगा था, जिसे देख बेबी ने कहा, रुक जा मेरे भाई, तेरे लिए ही तो दूध गर्म कर रही हूँ। इस तरह भाई को सहलाकर उसने उसे दूध पिलाया। भाई ने दूध पिया और सो गया। तब बेबी ने कहा, मुझे जल्द से जल्द कोई और काम ढूंढना होगा, इस काम से तो कोई फायदा नहीं हो रहा, कुछ करना होगा। यूं वो सोच ही रही थी कि अचानक उसे कल खाया हुआ पिज़्ज़ा याद आया। मुझे ये पता लगाना होगा कि वो कैसे बनाते हैं और मुझे खुद बनाना होगा। यूं सोचकर उसने अपने भाई को साथ में लिया और पिज़्ज़ा बनाने वाले के पास गई। अंकल, आप ये पिज़्ज़ा कैसे बनाते हो, मुझे बताओगे? आप अगर ये मदद करोगे तो मैं भी बनाकर बेचना चाहती हूँ। उसके ऐसा पूछने पर उस आदमी ने कहा,
अच्छा, तो तुम मेरी ही बराबरी करना चाहती हो? सुबह सुबह दिमाग खराब कर रखा है, जाओ यहाँ से।
यूं फटकार कर उसे दूर जाने कहता है। ऐसी बात नहीं है, एक बार मेरी बात तो सुनिए। वो ऐसा कह ही रही थी कि उसे धक्का मार दिया। इतने में वहां से गुजर रही एक औरत ने उसे देखा। अरे क्या हुआ बेटा, आप इस तरह बच्चे को क्यों ढकेल रहे हैं? उसके पूछने पर उस आदमी ने सारी बात उसे बताई। तब उस औरत ने कहा, बेअकली वो नहीं आप कर रहे हैं, अपना गुजारा करने के लिए वो आपसे मदद ही तो मांग रही है। यूं उसे डांट कर उस लड़की को लिए दूर कहीं जाती है और उससे कहती है, बेटा क्या तुम्हारा इस दुनिया में कोई नहीं और ये लड़का किसका है? ये मेरा भाई है, हमारे माँ बाबूजी का हाल ही में देहांत हुआ, तब से हम दोनों ही जी रहे हैं। रेलवे स्टेशन पर बिस्किट्स और चॉकलेट्स बेचती हूँ, पर मेरा व्यापार ठीक से नहीं चल रहा, नुकसान ही नुकसान हो रहा है, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा। कल मैंने ये देखा था, यहाँ बहुत लोग खा रहे थे, इसीलिए पिज़्ज़ा बनाने की विधि जानने आई थी तो वो मुझे डांट रहे हैं। यूं उसने रोते हुए कहा, ठीक है बेटा, चिंता मत करो, ये मोबाइल रख लो, इसमें तुम जो चाहे वो सीख सकती हो। इसमें देखकर तुम पिज़्ज़ा बनाने की विधि जान लेना, फिर खुद का व्यापार शुरू कर सकती हो।
उस पर बेबी ने हामी भरी। बेबी ने उस औरत के दिए हुए मोबाइल से पिज़्ज़ा बनाने की विधि अच्छे से सीख ली। बेबी ने घर पर पिज़्ज़ा बनाने की विधि शुरू की। पहले दो बार पिज़्ज़ा ठीक से नहीं बनी, बहुत ही बेस्वाद बना था। इसी तरह कोशिश करती रही तो तीसरा पिज़्ज़ा बहुत अच्छा बन गया। बेबी बहुत खुश हो गई। सुन भाई, अब ये पिज़्ज़ा बहुत ही अच्छा बन गया। अगर ये पिज़्ज़ा चल गया तो समझो अपनी ज़िंदगी सुधर गई। ये सोचकर उसने अगले ही दिन रेलवे स्टेशन पर जाकर पिज़्ज़ा बनानी शुरू की। ताज़ा ताज़ा स्वादिष्ट पिज़्ज़ा लीजिए। इस तरह आवाज़ देकर वो लोगों को पिज़्ज़ा बेचने लगी। बहुत कम दाम में बेच रही थी, इसलिए कई लोग आकर पिज़्ज़ा खरीद रहे थे। बहुत ही कम समय में सारे पिज़्ज़ा बिक जाने की वजह से वो घर जल्दी लौटी। इस तरह पैसे कमाकर, भगवान जी, आज मुझे पूरे हजार रुपए का फायदा हुआ। हर दिन ऐसा ही हो, इसका आशीर्वाद देना। इस तरह हर रोज पिज़्ज़ा के जरिए वो बहुत पैसे कमाने लगी। कुछ ही दिनों में उसने रेलवे स्टेशन पर एक छोटी सी दुकान जमा ली, जहां पर वो पिज़्ज़ा का व्यापार कर रही थी। उसका पिज़्ज़ा का व्यापार दिन दुगनी रात चौगनी हो रहा था। इन सब के पीछे उस औरत का हाथ था, ये सोचती हुई वो घर लौटी। अपने माता पिता के तस्वीर के सामने खड़ी होकर उसने कहा, माँ बाबूजी, आप दोनों के बिना हमारी जिंदगी एकदम दुर्बल हो गई है। आज हम तीन वक्त की रोटी खा पा रहे हैं तो इन सब के पीछे उस औरत का हाथ है। उसका उपकार मैं कभी नहीं भूल सकती। वो जहाँ भी रहे खुश रहे, ऐसा आशीर्वाद आप उन्हें देते रहना, क्योंकि आपके बच्चों की खुशी के कारण वही है। और साथ ही साथ हमें भी आशीर्वाद दीजिए। इतने में पिज़्ज़ा का व्यापार करने वाला वो आदमी,
ए लड़की, आज के बाद तू पिज़्ज़ा का व्यापार नहीं करेगी और अगर ऐसा किया ना तो तुझे और तेरे भाई को मार दूंगा।
क्यों भला मैं व्यापार क्यों न करूं? मैंने क्या आपके बराबरी में ठेला लगाया है? मैं तो रेलवे स्टेशन पर पिज़्ज़ा बेचती हूँ ना।
तुमने वहाँ पर शुरू किया है इसीलिए तो कोई मेरे पास नहीं खरीद रहा।
इतने में बेबी की सहायता करने वाली वो औरत भी वहाँ पर आई। तुम ऐसा कोई न कोई दुस्साहस करोगे ये मैं जानती थी, इसलिए मैं हमेशा बेबी पर नजर रखे थी। तेरा कहा सब मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, पुलिस को इसका सबूत दूंगी।
अ, नहीं नहीं, ऐसा कुछ मत करना, मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं जा रहा हूँ।
ऐसा कहकर घबरा कर वहाँ से भाग गया। बेबी ने रोकर उसे गले लगाया। बेटा, तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं, तुम्हें जब भी जरूरत हो मैं यहीं पास में रहती हूँ, सब ठीक हो जाएगा। मैं चाहती हूँ कि तुम्हारा बड़ा नाम हो। इस तरह उस औरत ने धीरज दिया। बेबी बहुत खुश हुई। जैसे उसने कहा था, सच में बेबी का बहुत अच्छा नाम हुआ। इतनी छोटी उम्र में पिज़्ज़ा का व्यापार करने वाली ये एक लड़की थी, इसलिए न्यूज़ में भी उसका नाम आ रहा था।
बेबी इन सबसे बहुत खुश हो रही थी। उसे आगे बढ़ता देख उस औरत को भी बहुत खुशी मिली। इस तरह बेबी के किए मेहनत को उसका फल मिल गया।
बेबी के पिता राम अपने हाथी को लिए घर वापस लौटे। क्या हुआ पापा, आप और जानकी इतने जल्दी वापस लौट गए? क्या जानकी ने आपको सताया?
ऐसी बात नहीं है बेटा, उसे अपने बच्चे को दूध देना है ना, इसीलिए वापस आया हूँ।
तभी मादा हाथी अपने नन्हे से हाथी के पास गई और उसे दूध देने लगी। उसके बाद नन्हे हाथी के साथ बेबी खेलने लगी। कुछ समय बाद बेबी ने जानकी से कहा, जानकी, दो दिनों बाद पापा गांव जा रहे हैं ना, तब हम सब रेल पट्टी के उस तरफ जाएंगे। सुना है वहाँ पे बहुत हरियाली है और बेर के पेड़ भी हैं। हम वो सब तोड़ लाएंगे। जहाँ मेरा हाथ न पहुँचा वहाँ तुम अपनी सूंड से उतार कर देना। उस पर हाथी ने सर हिलाकर हाँ कहा। दो दिन बीत गए।
बेबी, मैं पड़ोस गांव जा रहा हूँ, तुम और जानकी अपना ध्यान रखना।
ठीक है पापा, मैं और जानकी अपना पूरा ध्यान रखेंगे। आप भी कुशल मंगल जाकर आओ। फिर राम वहाँ से गांव के लिए निकल पड़ा। पिता के घर से जाते ही तुरंत बेबी जानकी के पास गई। जानकी चलो जल्दी चलते हैं, बहुत बेर है वहाँ पर, वो भी बड़े बड़े वाले। जानकी भी मान गई। फिर वे दोनों मिलकर बेर लाने के लिए रेल पटरियों को पार करते हैं। एक पोटली में बहुत सारी बेर बांधकर वे दोनों घर की ओर वापस लौट रहे थे। इतने में ट्रेन के आने की आवाज आई। वे दोनों उसे पार करने की सोचते हैं, पर तभी दूसरी ओर उन्हें छोटा हाथी आता हुआ दिखाई देता है। बेबी घबरा गई। जानकी, ये कैसे हुआ? हमने नन्हे हाथी को बांध रखा था ना? लगता है किसी ने उसके बांध खोल दिए। अब मुझे डर लग रहा है। ये देख हाथी ने जोर से चिल्लाकर कहा,
इस तरफ मत आना।
ऐसे चिल्लाने लगा। अपनी माँ के आगाह करने पर भी छोटा हाथी अपनी माँ को देखकर बहुत खुश हुआ और खुशी के मारे उसके पास आने लगा। उसे अपनी ओर आता देख दोनों बहुत घबरा गए। नन्हा हाथी चलता चलता पटरी पार करने लगा। उसी समय ट्रेन भी वहाँ से निकल पड़ी। थोड़े में बच गया था हाथी।
आखिर तू यहाँ आया क्यों? जानता है मेरी जान अटक गई थी, अगर कुछ हो जाता तो?
एक पल के लिए जान चली गई थी। दोनों ने अपनी चिंता जताई। फिर वे तीनों घर पहुँचे। वो दिन बीत गया। पिता अभी तक घर नहीं लौटे। बेबी चिंता में थी। पिता ने घर पर फोन लगाया।
बेटा बेबी, माँ की सेहत अब ठीक हो रही है, मैं उसे लेकर ही वापस लौटता हूँ। तुम चिंता मत करना, हम दोनों कल शाम तक पहुँच जाएंगे।
ठीक है पापा। अगली सुबह नन्हे हाथी ने सोचा,
मुझे फिर से वो रेलगाड़ी देखने का मन कर रहा है जो मैंने कल देखा था। मैं किसी को बताए बिना चला जाऊंगा।
यूं सोचकर नन्हा हाथी ट्रेन के पटरियों पर जाकर ट्रेन की राह देखने लगा। तभी दूर खड़े दो लोगों ने उसे देखा।
देखा तूने नन्हा सा हाथी, उसके दांत कितने प्यारे हैं, उसे तो हम जकड़ लेंगे। जल्दी घर जाकर भाला और जाल लेकर आ।
उसके साथी ने हामी भरी और वहां से चला गया। फिर उन दोनों ने मिलकर नन्हे हाथी पे जाल बिछाया और भाले से उसे मारने लगे। नन्हे हाथी ने किसी तरह खुद को उनसे छुड़ाया और वहां से बचकर निकल गया। उन दोनों आदमी ने हाथी का पीछा किया, पर कुछ दूर पहुंचने पर लोगों की भीड़ को देखकर वे दोनों वापस आ गए। नन्हा हाथी दौड़कर हाँफता हुआ,
माँ, मैं आपको बिना बताए आ गया था और मैं अब मुसीबत में पड़ गया हूँ। माँ।
यूं हाथी दुखी होकर धीरे धीरे घर की ओर जा रहा था, पर थक कर वो ट्रेन की पटरियों पर गिर पड़ा।
माँ, माँ।
यूं दुखी होकर रोए जा रहा था और वो चलने की हालत में नहीं था। दूसरी ओर घर पर बेबी, जानकी, नन्हा हाथी कहाँ गया? जानकी को शक हुआ।
जरूर नन्हा हाथी उस ट्रेन की पटरियों के पास गया होगा। उसे कोई एक चीज पसंद आ जाए तो बार बार देखना चाहता है। चलो जल्दी चलते हैं।
यूं सोचकर दोनों पटरियों के पास निकल पड़े तो देखा ट्रेन के पटरियों पर नन्हा हाथी पड़ा हुआ था। जानकी ने कई कोशिशें की अपने नन्हे से हाथी को बाहर निकालने की।
मेरा लाल, उठो यहाँ से, ट्रेन आ रही है।
यूं ट्रेन की पटरियों को पार करने की कोशिश कराती है। इतने में ट्रेन बहुत पास आ गई। मादा हाथी भगवान की प्रार्थना करने लगी।
हे भगवान, मैं क्या करूं, मेरा नन्हा मुझसे बिछड़ रहा है।
यूं वो रोए जा रही थी। इतने में उसे दूर कहीं एक लाल टोकरी दिखाई दी। तुरंत उसने टोकरी को उठाया और ट्रेन को दिखाई दे इस तरह उसे हिला रही थी। बेबी घबराई सी बहुत चिंता में खड़ी थी। लाल टोकरी के इशारे को समझकर ट्रेन चालक ने उसमें ब्रेक लगा दी। ठीक छोटे हाथी के पास आकर ट्रेन रुक गई। इस चमत्कार को देखकर मादा हाथी खुश हो गई। वो अपने नन्हे हाथी को बाहर ले आई। उसे देखकर वो बहुत दुखी हो रही थी।
तुझे इतनी बुरी तरह से किसने मारा? आखिर तू यहाँ आया क्यों था? अगर हमें आने में थोड़ी देर हो जाती तो अनर्थ हो जाता।
आक्रोश में मादा हाथी ने पूछा। बेबी ने कहा, लगता है कोई जानबूझकर हाथी को यहाँ ले आया होगा। ऐसे बहुत दुखी होकर उसने भी कहा। अपने नन्हे हाथी को इस तरह नीरस पड़ा हुआ देखकर मादा हाथी को बहुत दुख हो रहा था। नन्हा हाथी कहकर अपना दम तोड़ दिया।
माँ
माँ को बहुत घबराहट सी हो रही थी।
पटरियों से बाहर लेकर तुम्हारे जान बचाने की खुशी ज्यादा देर तक नहीं टिक पाई। मैं तुम्हें नहीं बचा पाई। मैं बहुत पापी हूँ।
जानकी फूट फूट कर रोने लगी। बेबी भी बहुत दुखी हो रही थी। शाम होने तक वे वहीं पर रहे। शाम होने पर बेबी के पिता उनकी माँ को लिए घर पर आए। उस घटना के बारे में जानकर तुरंत वे दौड़कर वहां चले गए। नन्हे मरे हुए हाथी को देखकर वो बहुत दुखी हुआ। नन्हे से हाथी को दफना दिया गया। यूं ही दिन बीत रहे थे। जानकी अपने बच्चे को खोने के दर्द में कुछ भी नहीं खा रही थी। तब बेबी ने उससे कहा, जानकी तुम क्यों इस तरह दुखी होकर कुछ नहीं खा रही हो?
मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं भी अपने बच्चे के पास चली जाऊंगी। अपने बच्चे को खोने के दर्द में हूँ, मुझे अकेला छोड़ दो। मैं भी अपने नन्हे के पास जाना चाहती हूँ।
यूं जानकी रोए जा रही थी। ऐसा मत कहो ना। बेबी उसे पकड़कर रो रही थी। जानकी ने जैसा सोचा था उसने वही किया। सबके कई बार कोशिश करने पर भी उसने कुछ नहीं खाया और एक दिन उसने भी दम तोड़ दिया। जानकी के भी जाने पर जब बेबी रो रही थी तब माँ बाबूजी ने उसे बहुत समझाया। बेबी ने उस हाथी की याद में एक छोटी सी समाधि बनाई। हर रोज उस समाधि के पास जाकर उससे बहुत सारी बातें किया करती और इसी तरह उस समाधि से अपनी बातें बताकर बेबी अपनी जिंदगी जीने।